बिहार राज्य के बेरोजगार युवाओ के लिए मुख्यमंतरी नितिशकुमार ने बेरोजगारी भत्ता योजना की शुरुवात की है इस योजना के तहट राज्य के बेरोजगार युवाओ जो शिक्षित होने के बावजूद बेरोजगार है उन्हें बिहार सरकार द्वारा बेरोजगारी भत्ता के रूप में एक हजार रुपे प्रतिमाहा की राशी दी जाएगी ये राशी सिक्षित बेरोजगार युवाओ को नौकरी मिलने तक दी जाएगी बेरोजगारी भत्ता यूजना 2021 के तहट दिया जाने वाला बेरोजगारी भत्ता राज के सभी बेरोजगार युवाओ को आर्थिक और नैतिक सहयोग प्रदान करेगा राज के इच्चुक बेरोजगार युवाओ जो इस यूजना के तहट आवेदन करना चाहते है विसक्षा, विकास, एवंश्रम, संसाधन, विभा के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आनलाइन पंजिकरन कर सकते है अब युवाओ को कही भी जाने की जरूरत नहीं है अब वे घर बैठे आसानी से इंटरनेट के माध्यम से आनलाइन आवेदन कर सकते है और इस योजना का लाब उठा सकते है बिहार बेरोजगारी भत्ता दो हजार एकीस के तहट राज्य सरकार द्वारा दी जाने वाले हजार रुपए प्रतिमाहा की राशी लाभारती के बैंक खाते में सिधे ट्रांसफर की जाएगी आवेदक के पास बैंक खाता होना अनिवारी है इस योजना के तहट बेरोजगारी भत्ता प्राप्त करने के लिए बेरोजगार युआओ की सेक्षिक योग्यता कम से कम बार्भी या स्तानक या स्तानको तर होनी चाहिए बेरोजगारी भता योजना के लिए आउनलाइन आवेदन करने वाले आवेदक के परिवार की वार्शिकाय तीन लाख रुपए या उससे कम होनी चाहिए अब जान लेते हैं योजना के लिए पात्रता क्या है इस योजना के तहट आवेदन करने वारे सभी आवेदकों की आयो 21 से 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए आवेदक की परिवार की वार्षिकाय तीन लाख से अधेक नहीं होनी चाहिए बिहार बिरोजगारी भत्ता 2021 का लाब लेने के लिए बिरोजगार युवाओ को सिक्षित योगिता बारवी पास होनी चाहिए उसके पास कोई भी ग्रैजुवेशन या पोस्ट ग्रैजुवेशन की डिग्री होनी चाहिए आविदक बिहार का स्थाई निवासी होना चाहिए उसके पास बेरोजगारी भत्ता योजना बिहार 2021 के तहट कोई सरकारी या नीजी सरोजगार नहीं होना चाहिए आविदक के पास बैंक खाता होना अनिवारी है और बैंक खाता आधार कार्ट से जुड़ा होना चाहिए